अस्सलाम वालेकुम dr faizan, I hope आप सब लोग ठीक होंगे। ये बहुत बेसिक सा टॉपिक है, लेकिन I don't know अभी भी मुझे इस पर बनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी है। चाह चाहे मैं पढ़ाऊँ कहीं और जाके या अपने इंस्टीट्यूट पे पढ़ा रहा हूँ, कहीं भी पढ़ा रहा हूँ, किसी भी स्टूडेंट को देख रहा हूँ, बेसिक स्टार्ट कहाँ होता है? एनेस्थीसिया से प्रोसीजर। अगर आपका तो एनेस्थीसिया तो आपको आना चाहिए ना। और एनेस्थीसिया जो है हर जगह पढ़ाने का थोड़ा तरीका अलग है, हर बंदा अपने स्पेशलाइज्ड टोटके भी बता रहा होता है। तो उसका नेट रिजल्ट ये होता है कि जब आप कहीं प्रैक्टिस करने जाते हैं और आपका जो बॉस है या आपका जो कोलीग है या कोई और है, आपका अपना पेशेंट ही है, उसको आपको एनेस्थीसिया देना है। आपका एनेस्थीसिया देने का तरीका, मेरा एनेस्थीसिया देने का तरीका और आपके एक्स बॉस के देने का तरीका या आपके एचओडी के देने का तरीका स्लाइटली डिफरेंट हो सकता है और उसकी वजह से पेशेंट सफ़र करता है। क्या डॉक्टर साहब आपका हाथ जो है ना वो बहुत बहुत ही हार्ड है। तो उसके लिए मैं दो वीडियोज़ बनाऊंगा। एक वीडियो होगी कि देते कैसे हैं एनेस्थीसिया ब्लॉक और इन्फिल्ट्रेट, लेकिन उससे भी पहले कहाँ देना है। बस ये थोड़ी होता है ये दांत निकालना है, दे दिया एनेस्थीसिया हो गया, ऐसा नहीं होता। आपको सिंप्लीफाई करके मैं बता रहा हूँ कि एनेस्थीसिया की इनर्वेशंस क्या हैं दांतों की फ़िलहाल, कि कहाँ एनेस्थीसिया कौन सा देना है। तो वो बहुत ही आपको मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपसे अभी नाम पूछूँ मैं, आपका नाम क्या है, आपको जवाब पता है, इसके लिए आपने सोचना नहीं पड़ेगा क्योंकि वो रटा हुआ है आपको पचास साल से, ठीक है, अगर आप पचास साल के हैं। Anyway so let me simplify innervation क्या है, ठीक है, क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू। पहली बात तो ये कि जो आपकी सप्लाई शुरू होती है वो ट्राइजेमिनल गैंग्लियन से आती है, नज़र आ रहा है आपको यहाँ से, यहाँ से सब कुछ शुरू होता है। तो ट्राइजेमिनल गैंग्लियन है, वहाँ से तीन निकली आपकी, सबसे पहले ऊपर ऑप्थेल्मिक, फिर बीच में आई मैक्सिलरी, नीचे आई आपकी मैंडिबुलर नर्व। अब ये तीन हो गई, ये फर्दर डिवाइड होंगी। जो ऊपर मैक्सिलरी गई है, ऑप्थेल्मिक के भी आप हटा दें, पूरी अभी एनाटमी नहीं पढ़ रहे हैं हम, हम बात कर रहे हैं Maxilla की। तो सबसे आगे जो है Maxilla में वो जो आएगी कौन सी, एंटीरियर सुपीरियर एल्वियोलर नर्व। बीच में कौन सी आएगी, मिडिल सुपीरियर एल्वियोलर नर्व। पीछे कौन सी आएगी मोलर्स में, posterior superior alveolar nerve. Yes, जो फर्स्ट मोलर है उसमें डुअल innervation है। एक आर्टिकल कहता है कि up to twenty five, twenty eight percent of the time आपकी जो मैक्सिलरी फर्स्ट मोलर है, ये वाइवा का सवाल भी हो सकता है, वो हमेशा आता भी है कि कौन सी एक रूट है जो डुअल सप्लाई है, वो है आपकी mesiobuccal root of the first molar, ठीक है। उसमें मिडिल सुपीरियर भी सप्लाई कर रहा है और पोस्टीरियर सुपीरियर भी सप्लाई कर रहा है, ठीक है। वरना general rule of thumb, molars हैं वो पोस्टीरियर सुपीरियर हैं, मिडिल सुपीरियर हैं वो प्री मोलर्स हैं, और एंटीरियर सुपीरियर जो है आपके वो कैनाइन और सेंट्रल इंसाइजर्स और लैटरल इंसाइजर्स हैं, ठीक है। ये समझ आ गई, तीन चीज़ें हो गई। नीचे क्या जा रहा है, नीचे जो है आपका वो है आपका inferior alveolar nerve, inferior alveolar nerve mandibular canal के अंदर, इंफीरियर एल्वियोलर नर्व आगे आती है, मेंटल फोरामेन से निकलती है बाहर, जिसे इस पर नज़र आ रहा है आपको, और जब बाहर निकलेगी तो वो मेंटल नर्व बन जाएगी, वो एक ही नर्व है, और फिर वो बाकियों को आगे सप्लाई कर रही है दांतों को। अच्छा, ये बात तो हो गई बकल सिचुएशन की, ठीक है। पैलेट की तरफ आ जाएं। नीचे अगर आप देखेंगे तो आपके लिंगुअल नर्व है। अगर आप पैलेट में देखेंगे तो वो ग्रेटर पैलेटाइन नर्व है जो आगे जा रही है प्री मोलर और मोलर तक, और जो एंटीरियर्स हैं उसके पीछे है नेजो पैलेटाइन नर्व। यही इनोवेशन मैं आपको मुंह के अंदर समझाता हूँ। अच्छा जी, ये आपका Maxilla आ गया। पहले हम कर लेते हैं बकल पे क्या सिचुएशन है। आपको पता है जो Maxilla है उसमें तीन में डिवाइड हो रही है, जैसे कि अभी आपको मैंने बताया था कि जो पीछे सप्लाई है वो थी आपकी Maxillary नर्व। Maxillary नर्व जो है वो आगे जाके डिवाइड हो गई तीन में, यहाँ से लेके जो आपके एंटीरियर्स हैं कैनाइन तक वो आपकी है anterior superior alveolar nerve. Premolar जो है वो मिडिल सुपीरियर एल्वियोलर नर्व को सप्लाई वो करती हैं। जो मोलर्स हैं आपके वो है पोस्टीरियर सुपीरियर एल्वियोलर नर्व, वो जो यहाँ है सारी बकल, ठीक है। हाँ, आपका जो फर्स्ट मोलर है वो मीजियो बकल रूट जो है, जो कि ये है, वो जो है वो मिडिल सुपीरियर सप्लाई कर रही है जो कि प्री मोलर कर रही है, तो यहाँ तक, ठीक है। तो वरना जो जनरल रूल ऑफ थंब जो आपके मोलर्स हैं वो पोस्टीरियर सुपीरियर, एक्सेप्ट जो आपका mesio buccal root of first maxillary molar है वो मिडिल सुपीरियर भी सप्लाई कर रही है, तो उसमें दो innervation है। बाकी जो प्री मोलर्स हैं वो मिडिल सुपीरियर एल्वियोलर नर्व है, और जो इंसाइजर्स और आपके कैनाइन वाला एंटीरियर रीजन है वो है आपकी एंटीरियर सुपीरियर एल्वियोलर नर्व। इसी के पीछे आ जाए पैलेट पे, ये जो आगे वाला एरिया है यहाँ पे जो एंटीरियर्स हैं इन पे जो है वो नेजो पैलेटाइन नर्व है जो सप्लाई कर रही है इसके पैलेटल टिश्यू को, और जो पीछे वाले टिश्यू है यहाँ से यहाँ तक ये सारा जो है वो ग्रेटर पैलेटाइन नर्व है वो सप्लाई कर रही है इसका जो है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। अब आपको मैं आसान तरीका बताता हूँ और भी, ठीक है। ये तो आपको बता दिए बुकिश कि कौन कौन सी नर्व सप्लाई कर रही है, पेशेंट को थोड़ी बताएंगे आप ये एक्सक्यूज मी आपकी मैं बकल सुपीरियर एल्वियोलर नर्व ज़रा सुन कर दूँ मैं <laughs> ऐसे थोड़ी करते हैं। तो आप करेंगे क्या, हर जो आपकी जगह है चाहे वो Maxilla हो चाहे वो Mandible हो, उसको आप डिवाइड कर दें तीन में, ठीक है। एक बकल टिश्यू है, एक दांत है आपके, और एक आपका पैलेटल टिश्यू है, ठीक है। जब आप Maxilla में एनेस्थीसिया देते हैं किसी दांत में तो वो इन्फिल्ट्रेट देते हैं, तो आप वो बकल टिश्यू के अंदर देंगे जो कि यहाँ पे है। जब आप यहाँ देंगे, जाहिर सी बात है जब बकल टिश्यू में दे रहे हैं तो बकल टिश्यू तो हो ही गया, और जो नर्व थी दांत की जो सप्लाई कर रही थी innervation वो भी हो गई, तो बकल भी हो गया और दांत भी हो गए, क्या नहीं रह गया, वो ये चीज़ें रह गई, पैलेटल टिश्यू रह गया जो नहीं हुआ, जो कि ग्रेटर पैलेटाइन नर्व है। तो इसीलिए हम पैलेटल इंजेक्शन फिर देते हैं ताकि ये वाली जगह भी सुन हो, ठीक है। तो डिवाइड कर दिया आपने तीन चीज़ों में इसको, buccal, the tooth itself and palatal. अब Mandible चेक करते हैं। ये आ गया आपके पास Mandible. Mandible में भी वही सिचुएशन जो मैंने आपको कहा था, पहले ये याद रखें कि क्या टूथ, बकल, लिंगुअल। तो Mandible की सप्लाई क्या होती है, आप इन्फीरियर एल्वियोलर नर्व यहाँ से यहाँ जा रही है, वो यहाँ प्री मोलर जब आता है आपका, चाहे वो आपका फर्स्ट प्रीमोलर और सेकंड प्रीमोलर या उसके बीच में, ये तीन जगह में से किसी एक जगह से मेंटल फोरामेन होता है, वहाँ से जो है वो नर्व पीछे से आ रही है, यहाँ से वो बाहर निकलती है और वो बकल टिश्यू में आ जाती है, ठीक है। तो जब आपने यहाँ एनेस्थीसिया देना होता है इन किसी दांतों में, तो आप बकल एनेस्थीसिया देते हैं, उसी से दांत भी सुन हो जाता है, लेकिन आपका लिंगुअल एनेस्थीसिया रहता है। ये बात करो एंटीरियर्स की। जो आपके पोस्टीरियर हैं, अब फॉर एग्जांपल आपने ये दांत निकालने हैं जो इसके मोलर्स हैं, आप ब्लॉक देंगे, ब्लॉक देंगे तो उससे क्या सुन होगा, बकल सुन हो गया? नहीं हुआ। जब आप बार बार पेशेंट से क्या पूछते हैं, ज़बान सुन हुई, ज़बान सुन हुई, क्यों? क्योंकि लिंगुअल नर्व सुन हो जाती है, नम हो जाती है और टूथ नम हो जाता है। अगर दांत निकालना है तो फिर आप साथ में बकल एनेस्थीसिया भी देंगे। Maxilla में उल्टा था, Maxilla में ये था कि आप बकल ही एनेस्थीसिया दे रहे हैं तो नर्व भी सुन हो गई, बकल टिश्यू भी हो गया सुन, दांत भी हो गया, पैलेट रह गया। यहाँ इसका उल्टा है, यहाँ जब ब्लॉक दिया है तो लिंगुअल हो गया सुन, दांत हो गया सुन, ये चीज़ रह गई, तो यहाँ पे आपने अलग से एनेस्थीसिया देना है बकली। अगर आगे वाला कोई दांत निकाल रहे हैं तो उसके सिर्फ आप बकल एनेस्थीसिया देंगे तो आपका, क्योंकि मेंटल फोरामेन से बाहर आ चुकी नर्व यहाँ कहीं आ गई है, तो यहाँ आप एनेस्थीसिया देंगे तो आपका दांत सुन हो जाएंगे एंटीरियर्स, एक्सेप्ट कौन सी जगह नहीं हुई, लिंगुअल। यहाँ आपको अलग से एनेस्थीसिया देना पड़ेगा क्योंकि आपने ब्लॉक नहीं दिया था। जब ब्लॉक देंगे तो ये पूरी जगह लिंगुअल जो है वो सुन हो चुकी होगी और सारे दांत भी सुन हो जाएंगे। लेकिन अगर आप एंटीरियर में ब्लॉक नहीं दे रहे तो फिर आपने बकल भी देना है और लिंगुअल भी देना है। सिंपल हो गया। अब ना भूलिएगा, मेरे सामने अगर अब कोई जो है ना, कोई भी मिला मुझे और उसको मैंने बोला एनेस्थीसिया देना है, वो पूछे सर कहाँ कहाँ देना है, फिर मैं एनेस्थीसिया दूंगा और वो पेशेंट के नहीं दूंगा। जिसने, जिसको मैंने बोला था ना, जिसने मुझसे सवाल पूछा है, उसके एनेस्थीसिया दूंगा, फिर वो भूलेगा नहीं कि कहाँ एनेस्थीसिया है, उसको याद रहेगा। Anyways, how to give anaesthesia वो अलग वीडियो है, वो फिर आप जब मैं ये बना लूँगा और आप लोग देख लेंगे, सबको आ जाएगा कि नर्व सप्लाई कहाँ होती है, तब मैं आपको सिखाऊंगा कि एनेस्थीसिया जब आपको पता लग गया कि कहाँ देना है, कैसे देना है, उस पर वीडियो बना देंगे। अगर इसमें डाल दूंगा तो ये एक घंटे की वीडियो बन जाएगी। वीडियो पसंद आए तो शेयर करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.